Pak army officer की इंडिया को गजवाए हिंद की धमकी।
सौबान फरमाते हैं नबी पाक की हदीस, Soon you will find an army in the east, अन करीब तुम लश्कर एक देखोगे मशरिक से नमूदार होता हुआ। Those who will unchain the rulers of India, जो जाएंगे और हिंदुस्तान के बादशाहों को जंजीरों में जकड़ कर लाएंगे, and will then return to Damascus, और फिर मुड़ जाएंगे दमिश्क की तरफ, will find ईसा इब्ने मरियम, और अल्लाह ईसा इब्ने मरियम को पा लेंगे। तो तुम में से जो शख्स उस दौर को पाले उस लश्कर में जा मिले, क्योंकि बिल आखिर उस लश्कर की क्यादत मेरे बेटे मेहदी के पास होगी। We are waiting for that. Pakistan army is that army. Modi साहब को जंजीरों में जकड़ना हमारे से अलावा कोई नहीं चाहता दुनिया में अभी, और मुड़ के हम ही जाएंगे दमिश्क इंशाअल्लाह फलस्तीन को आजाद कराने के लिए जाएंगे।
तुम बात करते हो कि पीएम मोदी को जंजीरों में जकड़ोगे।
कौन है यार ये, ये कौन है? आपकी इस तरह की बोंगियों से ना इंडिया को डर लगता है ना उनको कोई फर्क पड़ता है, बल्कि वो तो हंस ही रहे होंगे।
और मुझे तो हंस हंस के मैं बिल्कुल मतलब पेट में दर्द होने लगा मेरे।
इलेक्शन जीतने के बाद ना अब मोदी पहले से एक ताकतवर पोजीशन में खुद को महसूस कर रहे
तो जो भी पाकिस्तानी यूट्यूबर ये कहता है ना कि हम तो अमन चाहते हैं, हम शांति की बात करते हैं, हम पीस की बात करते हैं, तो सुनिए, आपकी औकात दिखा दी है इस आर्मी के आपके ऑफिसर ने।
कुछ इस किस्म के सिग्नल्स मिल रहे हैं भारत की तरफ से कि जिनकी बुनियाद पर अब लगता यह है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल पर महाज गर्म होने वाला है।
मजे की बात यह कि पूरी दुनिया को उर्दू हिंदी बोलनी नहीं आती। अगर ये हम अंग्रेजी बोलते होते तो दुनिया ने हमारे ऊपर लिटरली हमें छितर मारने थे।
उससे बड़ी भी कार्रवाई होने वाली है। तो ये पैनिक जो है इससे इससे आप क्या समझ पा रहे हैं, क्या क्या हो सकती है इसकी?
पाकिस्तान की तो जात ही ऐसी है कि वो ठीक हो, हो नहीं सकती। वो
होता है। इस मुंह से मुसलमान हिंदुओं को या नॉन मुस्लिम्स को, स्पेशली इंडिया के लोगों को, इंडिया के नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन को किस मुंह से ये कह सकते हैं कि यार हम इस्लाम बड़ा अमन पसंद का मजहब है, बड़ा अच्छा मजहब है, देखिए हमारी प्यारी प्यारी बातें।
आप जहां जाते हैं खैरात अल्लाह के वास्ते मांगते हैं।
मुझे अब इतना अच्छा लगता है ना कि 1947 में ये लोग अलग हो गए, वरना सोचिए कि क्या होता आज इस देश में।
एक चीज वायरल हुई है कि हमारे काकड़ साहब के साथ ना मोदी साहब ने शेक हैंड किया ना किसी और ने किया।
अच्छा हुआ बीमारी अलग हो गई।
अब तो हमारी नौजवान नस्ल ये भूल गई है कि मसला कश्मीर है क्या।
जो इंतहाई किस्म के खोचल और डफर और जाहिल किस्म के जो मोमिनीन्स हैं वो बड़े फख्र से कहते हैं कि हाँ हम तुम पे गजवा करेंगे, फिर वो आगे से निकालते हैं लंबा सा छितर, फिर चुपड़ना चुपड़ना इनको कराते हैं, फिर आगे से रोते हैं इस्लामोफोबिया इस्लामोफोबिया।
भाई आप जाहिर है दुनिया में जो आपका स्टेटस होगा, जो आपकी पोजीशन होगी, उसी हिसाब से खड़ा किया जाएगा।
अरे गोरी गजनी बहुत आए, सोमनाथ मंदिर आज भी वहीं खड़ा है।
आगे भी हजारों साल तक खड़ा रहेगा,
जो रियलिटी है वो ये है कि narendra modi और उनकी जो सरकार है, they have an absolute control in every.
General का नाम भी बता देते ना कि हमारे जनरल बाजवा साहब आएंगे जो gajva a hind करेंगे, और वहां पे मोदी कहते हैं मोदी जी को चेने पड़ते। यार ये क्या लोग हैं।
आप हर वक्त जहाज पकड़ के वारदात में फिर रहे होते हैं खैरात मांगने, ਕਿੱਥੋਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਦੇ ਦੇ ਪੈਸੇ आप।
उसने, उसने बांदर ने एक तीर से दो शिकार कर दिया, उसने वो भी कर दिया इंडिया, मोदी, मोदी जी को भी जंजीरें डाल दी और उसने फलस्तीन भी फतह कर लिया।
क्योंकि आपके पास पावर नहीं है, पावर है इस आर्मी वाले के पास। दुनिया इस आर्मी वाले की सुनेगी, आपकी नहीं सुनेगी। आपकी सरकार आपके हिसाब से नहीं चलेगी, इस आर्मी के हिसाब से चलेगी, चलती आई है। तो जो भी आप लोग बात करते हैं ना कि अमन फैलाएंगे, शांति फैला रहे हैं, पीस के लिए काम कर रहे हैं, घंटा आप लोग कुछ नहीं कर सकते। आप लोग जो असली करेगा वो यही आर्मी ऑफिसर करेगा। गुस्से में इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आप इस बात की संवेदनशीलता को समझिए कि आप लोग चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के हाथों में पावर नहीं है। आप पाकिस्तान के कुछ लोगों का माइंड भले बदल सकते हैं, उनको थोड़ा, अ, नॉर्मल कर सकते हैं, लेकिन पावर इनके हाथ में है। अब आप सुनिए कि किस तरह से उसने मजहब कार्ड खेला है, लोगों को बता रहा है कि वो मोदी को जंजीरों में जकड़ कर लेकर आएगा। आप समझ रहे हैं इस बात का मतलब? आपकी आर्मी का ऑफिसर कह रही है वो भारत को फतह करेगा, गुलाम बनाएगा, हमारे पीएम को जंजीरों में जकड़ कर घसीट कर लेकर जाएगा। ये ऐसी बातें कर रहा है, सर्विंग ऑफिसर है। Are you guys getting my point? और आप कहते हैं कि संबंध सुधार लेने चाहिए। मैं क्यों कहता हूं हमेशा कि हमें कोई संबंध नहीं चाहिए इन जैसे लोगों की वजह से, क्योंकि ऐसी आर्मी के लोगों में ऐसे लोगों की ऊपर से नीचे तक, आर्मी चीफ से लेकर और नीचे एक हवलदार तक, जवान तक, ज्यादातर की सोच ऐसी ही है। gajva a hind करेंगे। अब तिरानवे हजार के पैंट उतरवाने के बाद भी तुम लोग को, तुम लोग नहीं सुधरे अभी तक। gajva a hind के सपने देख रहे हो। तिरानवे हजार की पैंट उतर चुकी है तुम्हारे, लेकिन तुम्हें बात समझ में नहीं आती। एक एक जंग हारे हो तुम लोग, लेकिन बात समझ में नहीं आती। इसलिए नहीं आती क्योंकि पाकिस्तान के लोगों ने मजहब का अफीम पी रखा है। और जैसे ही मजहब की कोई बात आती है ना, बस सब कुछ भूल जाते हैं। असलियत क्या है, सच्चाई क्या है, हकीकत क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो जी ये कर देंगे। अरे कुछ किया है 76 इयर्स में? कश्मीर का एक इंच ना ले पाए जो सीज फायर हुआ था उसके बाद से, और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, सोते जागते और भी कुछ कहना चाहता हूं करते हुए दिमाग में यही आता होगा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। इसलिए मैं कहता हूं कोई शांति नहीं, कोई समझौता नहीं, कोई दोस्ती नहीं, कोई याराना नहीं, कोई आना जाना नहीं, कोई कारोबार नहीं।
इसीलिए कहता हूं क्योंकि मैं मैं इनकी रग रग से वाकिफ हूं।
बंदा करे, कोई मौलवी ये बात कर रहा हो तो ठीक भी है, मम्मी डैडी तुम्हारा एक्सेंट है, क्लीन शेव किया हुआ, गोरे की तुमने पतलून पहनी हुई है, गोरे की स्टाइल की आर्मी बनाई हुई है, छित्तर पूरी दुनिया से तुम्हें पड़ते हैं, एफ ए टी एफ की तलवार तुम्हारे ऊपर लटक रही है, खाने को पैसे नहीं है, आटे की लाइनें लगी हुई हैं, ख्वाब ख्वाब इतने बड़े बड़े। अच्छा इंडिया को फतह भी करेंगे और उनके बादशाहों के ऊपर चेने डाल के उनको घसीट के वापस भी लाए। ले जाओ यार इंडिया, सॉरी यार, हम वाकई बड़े खोचल हैं हम। <laughs> ऐसी ऐसी फिर वही बात आएगी, सारी जंगें हारे, हाँ? पैंसठ की हारे, इकहत्तर की हारे, निन्यानवे की हारे, दो नंबरियां जो फिर बाद में दहशतगर्दियां की वो हारे, किसी फ्रंट के ऊपर नहीं जीते। अब तो क्रिकेट में भी नहीं जीते, बेड़े गर्क उधर भी बेड़े गर्क हैं। ये तो जाहिल तो मोस्टली हर मुल्क में, हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में जाहिल ज्यादा ही होते हैं, लेकिन जो थोड़े से जो अच्छे लोग हैं जो, और मैं वैसे आपको पता है इसके पीछे पॉलिटिकल वजह भी हो सकती है, नहीं वैसे इसके पीछे पॉलिटिकल वजह नहीं, क्योंकि I think he is an unknown person, ये तो वैसे ही वीडियो वायरल होगी, जिसने वीडियो खींची है ना उसने भी जान के चढ़ा दी होगी, उसने कहा होगा, देखो कितना पागल है फौजी जोड़ा जड़ा भी है। तो ये बड़े फजूल किस्म के लोग हैं। ऑब्वियसली आपकी इस तरह की बोंगियों से ना इंडिया को डर लगता है ना उनको कोई फर्क पड़ता है, बल्कि वो तो हंस ही रहे होंगे। ठीक है, I get your sentiment major साहब, पागल है ये। तो ये हाल है। I hope के जो हमारी जो नई जनरेशन आ रही है वो उधर भी वैसे आवे का वही बिगड़ा, उधर भी ये काम खराब ही है। तो उम्मीद की किरण बड़ी मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है कि शायद इन लोगों का माइंडसेट बदले, शायद इनकी कभी अक्ल इनके जहनों में आए। पता नहीं क्यों इस तरह की ख्वाबों की दुनिया में रहना ये अच्छा समझते हैं, पता नहीं इसको इस, इस फौजी को पता है वैसे कि हमारी फौज की you know, क्या कैपेबिलिटीज हैं। और ये मैं कोई ऐसी कोई criticism में बात नहीं कर रहा, जाहिर सी बात है उनकी आर्मी आपसे तीन गुना बड़ी है, तो ये मॉडर्न वॉरफेयर में ये चीजें मैटर करती हैं। उनके पास हर चीज लॉजिस्टिक सपोर्ट उनके पास ज्यादा है, उनकी इकोनॉमी आपसे बड़ी है, उनके पास असला आपसे ज्यादा है, उनके आर्मी के पर्सनल आपसे ज्यादा है, आपके पास कख नहीं है। फिर आपने बातें ऐसी ऐसी यही जो आगे बेचारे जाहिल से लोग खड़े किए हैं उन, उनसे तालियां मरवानी है, पागल लोग हैं। तो पता नहीं कब बेहतरी आएगी, मुझे तो नहीं लगता कि होगा कुछ अच्छा।